So hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So कैसे हैं आप सब लोग? तो Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। तो शुरू करें हमारा आज का सेशन। अगर बात करें Target IAS 2021 में, जिसमें हम लोग Current affairs को कवर अप कर रहे हैं, और वो Current affairs जो आपके prelims plus mains for the 2021 examination बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं स्टूडेंट्स। ये सेशन सभी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और खासकर उन एस्पिरेंट्स के लिए जिनको Current affairs में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती हैं, क्योंकि पिछले एक साल का Current Affair आपको मेमोराइज करना है। क्लियर है ना? तो ये सेशन के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी Current affairs के अंदर, क्योंकि हम लोग इन्हीं सेशंस के अंदर March 2020 से जो अप्रैल 2021 के Current affairs को कवर अप कर रहे हैं ना, वो बहुत ही बारीकी से डिटेल्ड डिस्कशन कर रहे हैं। हर एक पॉइंट को डिटेल्ड डिस्कशन किया जा रहा है हमारी तरफ से। क्लियर है? और ये सेशन आपका 70 Days के लिए शुरू किया गया है फ्री ऑफ कॉस्ट। याद रखें स्टूडेंट्स, मतलब अप्रैल 2020 से सॉरी March 2020 से अप्रैल 2021 का आपका सेशन 70 Days के अंदर हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करेंगे और कॉन्टिन्यूटी में रहेगा। बस मैं यही होप करूंगा कि आप मेरे साथ बने रहें और आपको मैं Current affairs में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। अभी तक हमने 20 लेक्चर्स को कवर अप किया है, जिसके अंदर हमने March 2020, अप्रैल, मई और जून को बहुत ही बढ़िया ढंग से कवर अप कर लिया है। और आज जो हमारा ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर होने जा रहा है ना my dear students, वो हमारा शुरू हो चुका है। आज से ही पहला लेक्चर रहेगा जुलाई 2020 के Current affairs के ऊपर। क्लियर? तो सेशन शुरू करें हम लोग। ओके, तो मैं अगर अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो students, myself Karam Agarwal, current affairs mentor in the Abhimanyu IAS. Clear? आज की हमारी सबसे पहली न्यूज रहेगी national mission for the clean Ganga. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा GS paper 1, GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। याद रखें ये काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और उसके ऊपर अगर मैं और भी इसके ऊपर डिटेल चलूँ ना, तो गंगा हमारे लिए वैसे भी सेक्रेड रिवर है। और दूसरा कंसेप्ट ये भी याद रखना, the river Ganga is considered as the longest river of North India या फिर होल इंडिया। ये हम लोग इन बिटवीन पढ़ते रहेंगे गंगा के बारे में भी। तो शुरू करते हैं।
यहां लिखा सबसे पहले the World Bank has approved a five year loan. अब कंसेप्ट आ गया स्टूडेंट्स की वर्ल्ड बैंक ने भी अप्रूवल दे दी पांच साल के लोन के लिए। वो पांच साल का लोन जो दूसरे भाग में यूज किया गया, सेकंड फेज में यूज किया गया, ताकि हम लोग national mission for the clean Ganga NMCG या फिर नामामि गंगा प्रोजेक्ट को शुरू कर पाए सेकंड फेज में। और कॉस्टिंग की गई है थ्री थाउजेंड करोड़ की टू हेल्प, सहायता मिल जाएगी। जो एक जड़ है ना पॉल्यूशन का, उसको खत्म करना है किसके अंदर, रिवर गंगा के अंदर। अब यहां पे कंसेप्ट आता है बेसिन। अगर यहां पे बेसिन का मतलब ये रहेगा कि आपकी यहां पे ट्रिब्यूटरीज को भी कवर अप किया गया है, ये कंसेप्ट याद रखें। हालांकि आपको नॉलेज है स्टूडेंट्स, मैं एज्यूम करके चलूंगा कि आपको बेसिन का मतलब पता होगा, क्योंकि बेसिन वो कंसेप्ट रहता है जहां से एक नदी खुद तो फ्लो कर रही है, प्लस उसकी ट्रिब्यूटरीज, उसकी डिस्ट्रीब्यूटरीज, सहायक नदियां उसी के साथ वहां से निकल रही हैं, तो वो पूरे का पूरा हिस्सा हम लोग उसको बेसिन बोल देते हैं। क्लियर है? और मैं याद फिर से एक चीज बोलूंगा, हमारी आज की ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर की सबसे पहली न्यूज ही है national mission for the clean Ganga. ये मैं धीरे धीरे करवाऊंगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रह चुकी ये न्यूज है आपके लिए, मैं गारंटी देता हूं यूपीएससी इसके ऊपर पक्का क्वेश्चन आएगा ही आएगा। याद रखें ये कंसेप्ट फॉर द Mains बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और इसमें डाटा भी कुछ ज्यादा ही हम लोग ऐड ऑन करेंगे। तो सबसे पहले मैं डाटा ऐड ऑन करता हूं पहले ही स्लाइड के लिए। तो what do you mean by World Bank, what do you mean by Namami Ganga project या फिर national mission for the clean Ganga. लीजिए थोड़ा सा बस आप बने रहे मेरे साथ, हम लोग इसी तरीके से पढ़ते हैं। नंबर वन, आपको वर्ल्ड बैंक क्या चीज है पहले ये डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स, एक ही लाइन में डिस्कस कर लेते हैं। यहां पे लिखा वर्ल्ड बैंक के लिए, कहते हैं World Bank with 189 members countries, the World Bank is a unique global partnership. ये है आपकी एक बहुत ही सिंपल सी वर्ल्ड बैंक की डेफिनेशन जिसके अंदर आपके फाइव इंस्टीट्यूशंस आते हैं। क्लियर है? मैं यहीं तक रोकता हूं, बहुत बेसिक चीज है ये आपकी कि वर्ल्ड बैंक क्या चीज है। ठीक है, अब हम लोग पढ़ते हैं इसके बारे में कि what do you mean by Namami Ganga. Just a minute, लीजिए। नंबर वन मैं शुरू कर रहा हूं यहां पे, national Mission for Clean Ganga. थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के लिए एनएमसीजी। अब ये क्या चीज है स्टूडेंट्स, लीजिए फोकस कीजिए यहां पे। यहां पे लिखा कि is the implementing wing of National Ganga River Basin Authority. थोड़ा सा ध्यान रखना, ये एक इंप्लीमेंटिंग विंग है, किसके अंडर आता है? National Ganga River Basin Authority के अंडर आता है। और यहां पे कौन सा मंत्रालय आ चुका है? लिखा गया कि comes under the Ministry of Environment, Forest and Climate Change on 12th of August 2011। ये डेट थोड़ा सा ध्यान में रखना, क्योंकि अगर डेट भी लिखते हैं ना तो बहुत ही पेपर इंप्रेसिव बन जाता है। एक फिक्स हमें बात पता है ये चीज ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट है भारत के लिए ये चीज। Under the Societies Registration Act 1860। My dear students, मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, इस तरीके की चीजें प्लीज आप लोग नोट डाउन करके रखा करें। और कौन से सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत हमने जो मंत्रालय गठित किया था National Mission for the Clean Ganga के लिए, तो वो कौन से एक्ट के अंदर है, प्लीज आप ये नोट करके रखें, क्योंकि अगर Mains में पेपर आता है तो आप ये लाइनें लिखते हैं ना, तो आप जो बाकी स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में आपका पेपर थोड़ा सा डिफरेंट लिखेगा, वहां पे एक्सेप्शन होना चाहिए, तभी तो मार्क्स हम लोग ज्यादा ग्रैब कर पाएंगे। क्लियर? बढ़ते हैं आगे। यहां लिखा सो फार, अभी तक थर्टीन, सॉरी, 313 प्रोजेक्ट्स, अभी तक के 1313 प्रोजेक्ट गंगा नदी के ऊपर चल रहे हैं, जिसकी कॉस्टिंग आ चुकी है 25,000 करोड़ रुपए की। 25,000 crore have been sanctioned under the mission. Clear है? ये तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा Prelims और Mains दोनों के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब लिखा ये बात की कि वर्ल्ड बैंक ने दूसरे फेज के लिए 3000 करोड़ रुपए का हेल्प की है, और पहले फेज में तीन, ते, 313 प्रोजेक्ट चले जिसके अंदर 25,000 करोड़ रुपए का खर्चा आया। और पहले फेज में क्या हुआ कि जो Namami Ganga has already received 4535 crore from the World Bank as part of the first phase. अब कंसेप्ट देख लें, फर्स्ट फेज में वर्ल्ड बैंक ने 4535 करोड़ दिए थे और जो वैलिड रहेंगे दिसंबर 2021 तक, मतलब इस साल के आखिर के महीने दिसंबर तक ये पैसा वैलिड रहेगा of the national Ganga river basin. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? सेकेंड फेज में क्या होता है, लिखा द हाइब्रिड एनुटी प्रोजेक्ट, मतलब the loan would fund three new. अब कंसेप्ट है जो आपने लोन सैंक्शन किया उसके अंदर तीन नए क्या आ गए, तीन नए फंड्स, सॉरी फंड्स के अंदर क्या तीन नए आ रहे हैं प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, वो क्या है? Number one, first one is your hybrid annuity project. कहां पे? आगरा में। याद रखें ये कंसेप्ट याद रखें, बट मैं यहां पे एक चीज बोलना चाहूंगा कि आगरा में तो रिवर गंगा है ही नहीं, but Agra is situated on the bank of river Yamuna. और students, my dear students, Yamuna is considered as the largest right bank tributary of river Ganga. याद रखें ये कंसेप्ट, तभी हमने आगरा के अंदर हाइब्रिड एनुटी प्रोजेक्ट को लॉन्च किया। ये चीज थोड़ा सा ध्यान में रखें क्योंकि हमने यहां पे एक वर्ड पढ़ा है, मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूं बार बार। अरे गंगा रिवर बेसिन के लिए शुरू किया, सिर्फ गंगा नहीं बेसिन भी आ गया उसका, तभी तो आगरा के अंदर ये प्रोजेक्ट आ गया आपका। क्लियर है? दूसरा आता है मेरठ में, मेरठ में एंड सहारनपुर में। ये मेरठ, सहारनपुर, आगरा आपके उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रहा है ना, Uttar Pradesh for the tributaries of Ganga. Clear है? आगे बढ़ते हैं, क्लीनिंग प्रोजेक्ट। अब साफ सफाई वाले कंसेप्ट में देखते हैं, कहते हैं some of the projects include spill over projects from first phase of the mission as well as cleaning the projects in tributaries such as Yamuna and the Kali river. अब मैं आपसे फिर से एक रिक्वेस्ट बोलना चाहूंगा, हमने यमुना को क्यों ही कंसीडर कर लिया, इसके पीछे दो कारण हैं। एक तो रिवर यमुना लार्जेस्ट बैंक है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी का गंगा का, दूसरा आपकी रिवर यमुना आपके नेशनल कैपिटल रीजन से भी होकर निकल रही है, क्योंकि वहां पे ये सबसे ज्यादा पॉल्यूट भी हो चुकी है और सबसे लंबी भी है आपकी रिवर। अब काली को क्यों बोल दिया, why we consider as a river Kali in the cleaning project? अरे रिवर काली बहुत इंपॉर्टेंस रखती है अपनी, क्लियर है ना? चलें आगे। अब आता है डीबीओटी प्रोजेक्ट्स। ये क्या चीज है? डीबीओटी का फुल फॉर्म रहेगा डिजाइन, उसको बिल्ड करना है, उसको चलाना है और फिर उसको आगे ट्रांसफर करना है। कहते हैं इसकी कॉस्टिंग आती है 1209 crore is provided for the ongoing DBOT project जो अभी चल रहा है। कहां पे? बक्सर में, मुंगेर में, बेगूसराय इन बिहार। और बिहार के अंदर आपके ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं, क्या? DBOT, design build operate and transfer. अब यहां पे ये कंसेप्ट याद रखें, ऐसी कौन सी नदी होगी जो बिहार के अंदर ये डीबीओटी प्रोजेक्ट उसके ऊपर मैक्सिमम चलता होगा, तो हम लोग बोल सकते हैं द रिवर कोसी।
अरे कोसी रिवर को तो बोला गया ना सौरो ऑफ बिहार, क्योंकि सौरो ऑफ बिहार बोल दिया क्योंकि बिहार नदी, सॉरी बिहार राज्य में सबसे ज्यादा बाढ़ लेकर आने वाली नदी कोसी है, जो नेपाल तिब्बत से ओरिजिनेट होती है। तो वहां पे हम लोग डीबीओडी प्रोजेक्ट बोल सकते हैं कि मैक्सिमम कोसी नदी पे भी काम चलता होगा अपना। अदर आगे आता है और दूसरे इनिशिएटिव्स कौन कौन से हैं, ये लिखते हैं। It would include institution developments, improving investments, resilience to the COVID-19 like emergency situations, performance based incentive for the urban local bodies, communication and the management pro- programs. Clear है यहां तक स्टूडेंट्स? मैं फिर से वही रिक्वेस्ट करूंगा, आपको पता है कोई डाउट रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। आगे बढ़ते हैं, यहां लिखा कि most of the Ganga is polluted. अब गंगा की ओवरऑल लेंथ एक एवरेज बोल दो तो 25 25 किलोमीटर बोला गया। 2500 2500 2525 किलोमीटर की आपकी गंगा की लंबाई है, जो कहां से निकली? उत्तराखंड से। उत्तराखंड के बाद स्टूडेंट्स कहां गई? यूपी में गई। यूपी में जाने के बाद कहां गई है? ये बिहार में गई है। इवन इसका कुछ हिस्सा झारखंड में भी निकलता है, बिल्कुल कुछ हिस्सा निकलता है। फिर उसके बाद ये वेस्ट बंगाल में निकल जाती है। वेस्ट बंगाल में जाने के बाद ये बे ऑफ बंगाल नहीं जाएगी my dear students, ये दो हिस्सों में बंट जाती है। एक को बोल दिया भागीरथी, दूसरी को क्या बोल दोगे आप लोग बताइए? अरे दूसरी को क्या बोल दोगे? दूसरी आपकी हुगली को निकल जाती है, ठीक है ना। तो जब ये बांग्लादेश में चलती बहती है, हम लोग इसको क्या बोलते हैं? The river Padma. तो अब पढ़ते हैं इसको, गंगा पॉल्यूट हो चुकी है। It is due to presence of five states of the rivers main same. अब कंसेप्ट है, भारत के ऐसे पांच राज्य जहां से पॉल्यूशन इकट्ठा होता है और गंगा नदी में मिल जाता है, और वो कौन कौन से हैं? हमने अभी पढ़ा उत्तराखंड, हमने पढ़ा उत्तर प्रदेश को, हमने झारखंड को देखा, बिहार को देखा और वेस्ट बंगाल को देखा। अरे वेस्ट बंगाल के बाद हमने बांग्लादेश को नहीं देखना है क्योंकि हम लोग भारत की बात कर रहे हैं ना। और एक कंसेप्ट याद रखना, यहाँ पे एड ऑन डाटा लिख लो कि वेस्ट बंगाल में ना एक अपने पास बैरेज है। बैरेज, बैरेज मतलब एक रास्ता ऐसा आ गया जहां पे आपकी रिवर गंगा जा तो रही थी बट बाइफर्केट हो गई, अरे टूट गई। वो कैसे हो गया? वो हो गया फर्राका बैरेज से, ठीक है ना। ये चीज ध्यान में रखना। Industrial pollution from tanneries in the Kanpur, distilleries, paper, sugar mill in the Kosi. अब कंसेप्ट देखें, sugar mill in the Kosi, Ramganga, ये सारी की सारी the river Kosi, the river Ramganga, river Kali. अरे my dear students, ये आपकी नदियां हैं गंगा की ट्रिब्यूटरी, सहायक नदियां, और कौन सी? लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी वाली। कहते कैचमेंट्स आर मेजर कंट्रीब्यूटर्स। अब कंसेप्ट क्या है? What do you mean catchment? अरे कैचमेंट का मतलब वो होगा ना जहां से एक नदी ने अपना पानी इकट्ठा कर लिया, उस वो हिस्से को मैंने क्या बोल दिया? कैचमेंट बोल दिया, ठीक।
बढ़ते हैं आगे। अब लिखा कि according to the Central Water Commission CWC, 4 of 11 hydro projects, कहते हैं 11 हाइड्रो प्रोजेक्ट्स में से 4 हैं जो on the upper reaches of river Ganga. जो अपर रीच का मतलब क्या है, जो उत्तराखंड के आसपास आपको देखने को मिल जाएंगे, हाइट्स पे देखने को मिल जाएंगे। अब river Ganga tributaries are violating the Ganga ecological flow. Again बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट, हालांकि ये पूरी न्यूज ही इंपॉर्टेंट रहेगी। तो उन्होंने गंगा का इकोलॉजिकल फ्लो को जो नॉर्मल था वो खराब कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया, वायलेट कर दिया, which is further interrupting the natural flow of the river. यहां तक कोई डाउट तो नहीं है ना? बढ़ते हैं आगे। आगे लिखा the problem of illegal and rampant construction near the river beds have become a major hurdle in cleaning the river. अब कंसेप्ट ये है कि ये मिशन को लॉन्च तो कर दिया, बट इसके अंदर कोई हर्डल्स आ रहे हैं तो बिल्कुल आ रहे हैं। वो हर्डल्स हैं जो कंस्ट्रक्शंस की गई हैं बिल्कुल नदी के पास पास में, क्योंकि रिवर बेड्स लिख दिए यहाँ पे। यहाँ पे लिखा there is less utilization of funds allotted under the program due to the lack of monitoring and the supervisions. अब इतना फंड आ चुका है बट उस फंड का इतना ज्यादा प्रयोग नहीं हो पा रहा due to the lack of supervision monitoring. अब ये आपके सामने न्यूज है, यहां पे लिखा कि एक सेकंड कि Ganga is the largest river, बिल्कुल ठीक है, और कैच उसका कैचमेंट एरिया कितना है, 8,61,404 स्क्वायर किलोमीटर इन इंडिया, ठीक है ना। और ये कितना एरिया कवर अप कर रही है, और 79% of the Ganga basin is in India. Clear, कोई डाउट तो नहीं है। अब इसका कंसेप्ट हमने कुछ नेशनल रिवर से भी कर रखा है, क्लियर है ना। और यहां पे देखें आप लोग कि ये हमने मिशन शुरू किया था क्लीन रिवर सूत्रा, ये हमने गंगा को कंपैरिजन कर दिया, ठीक है ना। ये हालांकि थोड़ी सी न्यूज इससे जो कटिंग यहाँ पे दिख रही है ये आपके न्यूज से रेलेवेंट नहीं है, बट थोड़ा सा कंपैरिजन कर दिया इंटरनेशनल रिवर से, जर्मनी की, ऑस्ट्रेलिया की, स्विट्जरलैंड की, फ्रांस, नीदरलैंड एंड the लिechtenstein की, जिसको बोलेगा रिवर रिहाइन। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं है। आगे बढ़े, ये डाटा आप लोग प्लीज थोड़ी सी कटिंग को पढ़ लिया करो। बढ़ते हैं आगे। यहां लिखा कि गंगा एक्शन प्लान, सबसे पहले फर्स्ट रिवर एक्शन प्लान है, मैं Prelims पर्सपेक्टिव से इसको इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं। That was taken up by the, अब किसने किसने शुरू किया, कौन से मंत्रालय ने, environment, forest and climate change ने, कब, 1985 में। इंपॉर्टेंट रहेगा ये डाटा याद रखें, क्यों, ताकि हमने गंगा नदी की जो पानी की क्वालिटी है उसको और भी बढ़िया करना है by the interceptions, diversions and the treatment of domestic sewerage. Clear. यहां लिखा कि national river Ganga basin authority Was, यहां पे लिखा was formed by the government of India. Bharat सरकार ने बनाई है आपकी national river Ganga basin authority को। भारत सरकार के द्वारा बनाया गया 2009 सन में, 2009 में कौन से कानून के under? Section 3 of the environment protection act 1986। Clear? अब नेक्स्ट आता है क्लीन गंगा फंड। अब फंड भी आते हैं, तो कौन सा है? 2014 में ये शुरू किया गया था। कहते हैं इट वॉज फॉर्म्ड, क्यों? अरे गंगा को साफ कर रहे हैं, उसके अंदर वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाने हैं, conservation of biotic diversity of the river. अब आपको इसका एम पता लग गया जो इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए। नेक्स्ट आता है भुवन गंगा वेब ऐप। Prelims के लिए बहुत important data, most important data इस सेशन का अगर बात कर दो। कहते हैं ये एक एप्लीकेशन है जो एक गारंटी इंश्योर करती है इन्वॉल्वमेंट ऑफ द पब्लिक। अरे पब्लिक देखेगी, इन्वॉल्व रहेगी, किसके ऊपर मॉनिटर करेगी कि ज्यादा से ज्यादा पॉल्यूशन गंगा नदी के अंदर एंटर ना हो पाए, ताकि pollution entering into the river Ganga कितना हो पा रहा है, हम लोग उसको रोकने में पब्लिक क्या हेल्प कर रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, वो कंसेप्ट है, वो हमने हेल्प करेगा कौन? भुवन गंगा वेब ऐप। फिर आता है ban on the waste disposal 2017। ये जो दिल्ली में इसको आपको हेडक्वार्टर्स देखने को मिलता है कि national green tribunal ban the disposal of any waste in the Ganga. Clear? हालांकि एनजीटी ने एक और भी न्यूज निकाली है national mission for the clean Ganga को लेकर कि आने वाले फ्यूचर में वो लोग रिवर राफ्टिंग को भी रोक रहे हैं, बैन करेंगे गंगा नदी के ऊपर। हालांकि इससे टूरिज्म को इफेक्ट होगा, बट कई जगह पे सिर्फ हमें रिवर राफ्टिंग देखने को मिलेगी, बट अब हर जगह पे गंगा नदी के ऊपर रिवर राफ्टिंग बैन की जा रही है। क्लियर है? और कौन से मिशन के अंदर? National mission for the clean Ganga. ये किसने एडवाइजरी जारी की है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने, headquarters at New Delhi. Clear? अब ये आती है न्यूज हमारे लिए नमामि गंगा प्रोग्राम लेकर। कहते हैं टेकिंग अप कॉम्प्रिहेंसिव मेजर्स। क्यों? अरे एनवायरमेंट फ्लो है, rehabilitation and upgradation of existing sewerage treatment plant, उसको और भी बढ़िया बनाने में, इंडस्ट्रीज पॉल्यूशन को हमने टैकल करना है। यहां पे लिखा कि tackling the pollution coming from the fertile chemical fertilizers and the pesticides, tackling the religious refuse entering into the rivers, including clean of the river surface and the ghats, model cremation ghats on the bank of river Ganga. अरे ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ये कौन सा कंसेप्ट है? ये आ गया हिंदू रिचुअल्स के अकॉर्डिंगली। इवन लिखा कि development of public amenities in the Char Dham Yatra and at Ganga Sagar, engagement of the Ganga task force, detail project reports होनी चाहिए, GIS and the spatial mapping of the Ganga basin. तो ये सारे के सारे यहां पे जो हमने एक सुझाव दिए, भारत सरकार ने सुझाव दिए, वो किसको लेकर? नमामि गंगा को लेकर। क्लियर है ना? चलें आगे।
बढ़ते हैं। <clears throat> नमामि गंगा प्रोग्राम है क्या? कहते हैं नमामि गंगा प्रोग्राम एक इंटीग्रेटेड कंजर्वेशन मिशन है। अरे इंटीग्रेट का मतलब क्या होता है? धीरे धीरे आगे बढ़ना, धीरे धीरे बढ़ना और बढ़ाते जाना, कंजर्व करना है रिवर गंगा को, वो हमारा मिशन है। Approve as a flagship programme by the union government in 2014 to accomplish the twin objective. अरे ट्विन ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या रहेगा कि इसका एक नहीं, इसके दो ऑब्जेक्टिव रहेंगे ना। कौन सा? एबेटमेंट ऑफ द पॉल्यूशन, कम करना है, कंजर्व करना है। Regeneration of the national river Ganga under the department of water resources, river development and the Ganga regeneration, ministry of Jal Shakti. Again most important. अरे माय डियर स्टूडेंट्स, हमने जून के अंदर एक न्यूज पढ़ी थी, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के तहत क्या जल शक्ति मिशन भी लॉन्च किया गया था, जब कोविड नाइनटीन में माइग्रेट लेबर जब चली गई थी अपने घर पे, तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने ही तो बोल दिया था ना कि वो जो माइग्रेटरी है लेबर अपने घर जा चुकी है due, due to the lockdown, हम लोग उनको यूज करेंगे किसके लिए, ताकि हर घर में रूरल एरियाज में क्लीन वाटर की पाइपलाइन लग सके। तो वो भी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर आया था, तो ये भी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर आता है। आप लोग रिवीजन करा करो बस, हमें तो बहाना चाहिए कोई भी न्यूज को रिवीजन करने का। हमने मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति देखा नमामि गंगा में, और हमने मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के एक और न्यूज को क्या कर लिया, रिवाइज कर लिया। वो कौन सा था? जल शक्ति मिशन, हमने पढ़ लिया है उसको। तो आगे the programme is being implemented by the National Mission for the Clean Ganga and its state counterpart organisation, मतलब state programmes management group. Clear है? नेक्स्ट आया कि Namami sorry National Mission for the Clean Ganga एक इंप्लीमेंटिंग विंग है नेशनल गंगा काउंसिल का, जो सेटअप किया गया था 2016 में, which replace the National Ganga River Basin Authority. इसको रिप्लेस कर दिया गया था। क्लियर है? और it has been a 20,000 crore centrally funded non lapsable. अरे लैप्सेबल का मतलब क्या है कि रद्द नहीं किया जाएगा इतना पैसा। Corpus and consist of nearly 288 projects. The main pillars, अब इसके मेन थंब क्या है, पिलर्स क्या हैं? एक तो सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट को हमने मॉडर्नाइज करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर उसका बहुत बढ़िया बनाना है। याद रखें, इंडस्ट्रियल एफिशिएंट सॉरी एफ्लुएंट मॉनिटरिंग क्यों मॉनिटर करना है? अब आप यमुना नदी पे देख लो, अरे यमुना नदी में सबसे ज्यादा हम लोग केमिकल वेस्ट को तो ड्रॉप डिक कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? इंडस्ट्री से निकल रहे हैं, हमें उसी को तो रोकना है। फिर आता है आपका कि river front development and river surface cleaning. अरे रिवर का सरफेस भी क्लीन करना है, उसको ऊपर से भी डेवलप डेवलपमेंट करना है उसका।
उसको अगर ये चीज कर देंगे तो बायोडाइवर्सिटी अपने आप आ जाएगी। और एफॉरेस्टेशन करना है, पब्लिक को अवेयरनेस करना है। अरे पब्लिक को आप लोग अवेयरनेस कैसे कर सकते हो? तो मैं तो ऐसे ही बोल सकता हूँ ना स्टूडेंट्स कि भुवन गंगा ऐप हमने इसीलिए तो लॉन्च कर दी ताकि पब्लिक को अवेयर होना चाहिए ना, जागरूकता लेकर आनी है हमें, तो हम लेकर आ रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं है आप लोगों को? ओके, हम थोड़ा सा डाटा और एड ऑन करते हैं इसके अंदर। अभी सेकंड न्यूज पे चलते हैं, बस उससे पहले एक डाटा एड ऑन कर लेते हैं। What do you mean by centre water commission? अरे अभी पढ़ा ना हमने गंगा के अंदर, तो ये क्या चीज है? नंबर वन कहते हैं प्रीमियर टेक्निकल एक ऑर्गेनाइजेशन है भारत की, of India in the field of water resources and is presently functioning as an attached office. अरे ये किसके साथ अटैच्ड हो चुका है? Attached office of the ministry of Jal Shakti. फिर से आ गया जल शक्ति, याद रखें। कहते इट वॉज, अरे एक minute, it was formed in 1974 से 1975 by a proper notification. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? अगर कोई डाउट रहेगा तो प्लीज बताइए। मैं फ्रेंड्स आपसे एक और अनाउंसमेंट करना चाहूंगा, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को ये उनका भी काफ़ी अच्छा सजेशन है कि हम लोग डेली बेसिस पे जो न्यूज़ कवरिंग है उसको बढ़ा दें। मैं उसके ऊपर काम भी कर रहा हूँ, बट माय डियर स्टूडेंट्स एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, कभी-कभी एक ऐसी न्यूज़ आ जाती है जिसको काफ़ी देर लग जाती है। जैसे कि अभी हमारे जो आज का ट्वेंटी फर्स्ट लेक्चर है, आज का हमारा सेशन जब शुरू है, अरे उसके अंदर आधा टाइम तो सिर्फ नमामि गंगा प्रोग्राम को समझाने में ही चला गया। तो प्लीज़ थोड़ा सा आप लोग भी कॉपरेट करना कि कभी-कभी एक ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है कि अगर उसको अच्छे तरीके से ना किया ना तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है यूपीएससी के लिए, याद रखें। क्लियर है? हम लोग आगे बढ़ते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए हमारी नेक्स्ट न्यूज आती है ऑनलाइन एजुकेशन। अरे ऑनलाइन एजुकेशन के ऊपर वर्क करते हैं, लीजिए। ऑनलाइन एजुकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी for the GS paper two, GS paper three के लिए। शुरू करें। यहां लिखा, the central government has proposed long term measures to address the social inequities in the online education as highlighted by the COVID nineteen pandemic. अभी यहां पे तो हमें ये काफी न्यूज देखने को भी मिलती है, क्लियर है ना। कोविड नाइनटीन के कारण जो भारत के अंदर एक नया ट्रेंड आया है ऑनलाइन एजुकेशन का, हालांकि ये पहले से था बट अब ये बहुत ज्यादा फेमस हो चुका है, काफी ज्यादा यूज में है। तो उसके लिए भारत सरकार ने क्या किया, यहां बोला the measures include plan to distribute laptops और the tablets to the 40% of the college university students over the next 5 years. Bharat सरकार की तरफ से उन्होंने बोला प्लानिंग चल रही है कि ना हम लोग लैपटॉप या फिर टैबलेट्स दें वो कॉलेज और यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को अगले 5 साल में, और रेशो कितना रखा गया चालीस परसेंट हमने डिस्ट्रीब्यूट करना है। And to equip all the government schools with the information and the communication technology ICT। ये मैं आपके लिए Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं। कौन सा लाइन? अरे लिखा है ना कि इक्विप करना है सभी सरकारी स्कूलों में कि उसके अंदर information and the communication technology setup की जाए। कहते हैं earlier in April 2020 centre has announced to start the 2020 से 2021 academic year virtually. Clear है? Shall we move further? Next आया अपने पास कि providing these devices to the 4.0 crore students, मतलब ये कितने हो गए 40% स्टूडेंट्स हुए ये तो बाय 2026 टोटल कॉस्टिंग कितनी रहेगी 60,900 करोड़। क्लियर? इसके अंदर अब फिर से फंडिंग का रेशो आएगा, वो फंडिंग का रेशो कितना रहेगा स्टूडेंट्स, ये सेंटर लगाएगा 60% फंडिंग और स्टेट लगाएगा 40% फंडिंग, तो 100% फंडिंग से ये हम लोग टारगेट अचीव कर पाएंगे 60,900 करोड़ रुपीस का। क्लियर? जिसके अंदर भारत के सिर्फ 40% ही स्टूडेंट्स कवर अप किए जा रहे हैं, 40% of the project student population. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये अब एजुकेशन की बात कर ली तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मंत्रालय आगे आएगा एचआरडी, तो लिखा है कि ministry of HRD resource development proposes to spend 2306 crores on developing and translating the digital course content and the resources on the next 5 years. Clear है? बढ़ते हैं आगे। यहां पे लिखा कि different e learning technologies will be used. अब कंसेप्ट है, हमने कई कई डिफरेंट डिफरेंट लर्निंग प्रोग्राम्स को यूज किया है, लाइक आप यूट्यूब जो आप अभी देख भी रहे हो, गूगल क्लासरूम्स, हमने गूगल मीट भी देख सुना है इसके नाम पे, तो ठीक है ना, कई ऐप्स और भी हैं, जूम प्लेयर भी हम लोग यूज कर लेते हैं। उसके बाद आता है Swayam Prabha portal, direct to home. अरे कंसेप्ट देखें कौन सा, स्वयं प्रभा पोर्टल मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी मेरे Prelims पेपर के लिए, तो स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और this is your Swayam Prabha free DTH, DTH stand for the direct to home channel. एक कंसेप्ट और याद रखें, डीटीएच का फुल फॉर्म रहता है डायरेक्ट टू होम, और इसकी फ्रीक्वेंसी रहती है 16 बाय 14 हर्ट्ज की। ओवरऑल हमें ये देख सुनने को मिलता है। 16 बाय 14 का मतलब क्या है, हम लोग नीचे से सैटेलाइट को सिग्नल भेजते हैं, 16 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी यूज करते हैं। जब सैटेलाइट हमें धरती से नीचे, सैटेलाइट जब सैटेलाइट से जब धरती पे सिग्नल आता है जिसको बोलते हैं डाउन लिंक, तब कौन सी फ्रीक्वेंसी यूज की जाती है, 14 हर्ट्ज की। ये चीज आप लोग याद रखें कि 16 बाय 14 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी मोस्टली यूज की गई है for the purpose of direct to home. Clear है? अच्छा जी, स्वयं प्रभा पोर्टल क्या चीज है उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। बस गिव मी वन मिनट, एक मिनट दीजिए students. Okay, now what do you mean by Swayam Prabha portal? शुरू करता हूं। कहते हैं it is an initiative of the Ministry of Human Resource and Development, HRD लिख दिया मैंने, शॉर्ट फॉर्म लिख दिया, to provide 32 high quality educational channels. आप कंसेप्ट पे फोकस करें, एजुकेशनल चैनल्स हमने लॉन्च करने हैं 32 हाई क्वालिटी के थ्रू डीटीएच, मतलब direct to home across the length and breadth of country on basis of 24/7, 24 घंटे सातों दिन आपको ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने को मिल जाएगी। अच्छा जी, अब एक कॉन्सेप्ट और देख लें कि जो हमने लिखा ना कि डायरेक्ट टू होम है, तो इसके लिए भारत सरकार ने कौन सी सैटेलाइट को यूज किया? We are using G SAT 15 satellite. Again most important data for the prelims. अब आप देखें यूपीएससी किस तरीके से क्वेश्चन उठाएगा। एजुकेशन ऑनलाइन कर दी, ठीक है, कौन सा पोर्टल यूज कर लिया? अरे स्वयं प्रभा पोर्टल जो भारत सरकार का एक मंत्रालय ने लॉन्च किया, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ने, विद the help of DTH. अब डीटीएच ने कौन से सैटेलाइट को यूज किया? वो था जी सेट 15 सैटेलाइट। क्लियर है यहां तक? आगे बढ़े, कोई डाउट तो नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। बस आप इसी तरीके से बूस्ट अप रहें, हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। अब सोच के चलें, इस बार तो हमारा सिविल सर्विसेज पक्का क्रैक हो गई होगा, 100% होगा हमारा। क्लियर है ना?
आगे बढ़ते हैं, कहते हैं under the composite grant for the school. अब स्कूल्स के लिए भी जो ग्रांट आया है रेंजिंग बिटवीन 25,000 रुपीज से for the small schools with less than 100 students and the 1 lakh for the schools with over 1,000 students. For the awareness, community mobilization to the sensitive parents, students, local leaders about the pandemic, social distan-, distancing and the other preventive measures. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़े, देखते हैं हम और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है अपने पास कि रुपीस 1000 पर टीचर, हर एक टीचर को 1000 रुपया दिया जा रहा है टू एनकरेज देम। क्यों? ताकि वो फंक्शन कर सकें फर्स्ट लेवल काउंसलर के लिए, जो काउंसलिंग करते हैं स्टूडेंट्स का। Disseminate basic information about the COVID-19 and the provide digital, online and the mobile education, ताकि वो काउंसलिंग कर सके आप किस तरीके से डिजिटल एजुकेशन, ऑनलाइन या मोबाइल एजुकेशन आप लोग यूज करके अपनी एजुकेशन को कॉन्टिन्यूटी में रख सकते हैं। आप आगे लिखा गया रुपी 1 लाख पर स्कूल। अब हर एक स्कूल के लिए 1 लाख रुपए का खर्चा दिया गया ताकि वो स्कूल सैनिटाइज हो सके क्वारंटाइन मेजर्स के लिए in preparation for the safe reopening of the schools. क्योंकि हमने पिछले साल देखा था 2020 के अंदर कि जब बहुत ही ज्यादा आपका कोविड नाइनटीन पीक पे आ गया था तो हमने गवर्नमेंट स्कूल्स को भी कई भारत के राज्यों में क्या बना दिया गया था, क्वारंटाइन सेंटर्स बनाया गया था, इसलिए तो सैनिटाइजेशन मस्त था वहां पे। आगे लिखा कि अब प्रपोज बजट था 55,840 crore to equip government schools above the upper primary level with the ICT facilities. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? देखिए कोई डाउट रहेगा ना तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लिखा ई लर्निंग, मतलब इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग जो हम लोग डिजिटल बोल रहे हैं, is a privilege for the students from middle and the upper class. अरे जो मिडिल और अपर क्लास के स्टूडेंट्स हैं ना, उसके लिए एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है, but it has proved to be a nuisance for the students from the lower middle class and the people living below the poverty line. अब इनके लिए तो ड्रॉबैक आ गया ना, लोअर मिडिल क्लास और बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन वालों के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि उनके पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है, वो इक्विपमेंट्स नहीं है कि भारत सरकार की वो टेक्नोलॉजी को असेस कर सकें। फॉर एग्जाम्पल एक प्रॉपर एंड्रॉयड बेस्ड मोबाइल, एक प्रॉपर एंड्रॉयड बेस्ड टैबलेट्स, लैपटॉप्स, तो वहां पे प्रॉब्लम आती है। तो लिखा ये आप Mains में लिख सकते हो, ठीक है ना। यहां लिखा कि poor students who do not have access to e-resource like computers, laptops, internet connectivity will not be able to attend the classes from the home. Teachers too might have technical constraints, and if teachers are equipped, but the same might not be case for the institutions. Clear है?
यहां पे लिखा कि the government should start making access to the technology universal. अब कंसेप्ट है in the public education system, ताकि वो लोग अब पब्लिक एजुकेशन के अंदर भी भारत सरकार असेस करवाना शुरू कर दे टेक्निकल एजुकेशन को universally. Private players can make e resource. अब जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, वो लोग तो ई रिसोर्स को असेस कर रहे हैं और अवेलेबल टू द स्टूडेंट्स उनको भी है, स्टूडेंट्स को भी है। कौन से स्कीम के अंदर? Under the corporate social responsibility. Clear है? अब what do you mean by CSR, मतलब कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या चीज, इसके ऊपर वर्क करते हैं। देखिए what do you mean by corporate responsibility, CSR। लीजिए शुरू करते हैं। नंबर वन, देखें क्या चीज है। कहते हैं it is governed by clause, एक कानून से बना, कौन सा? 135 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013। याद रखें ये चीजें। अच्छा, इसको बनाने के पीछे इसका मेन एम ऑब्जेक्टिव क्या था? कहते companies affect on the environment and impact on social welfare. यहां तक स्टूडेंट्स क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ते हैं और चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्या लिखा यहां पे? लिखा एक डेफिनेशन किसका? राइट टू एजुकेशन। अरे ये राइट टू एजुकेशन क्या है? हमारा फंडामेंटल राइट है ना। नीड्स टू एक्सपैंड, अब ये जरूरत है इसको और भी, इसकी डेफिनेशन को और भी ब्रॉड किया जाए। एंड प्रमोट ऑनलाइन एजुकेशन। अब कंसेप्ट है कि राइट टू एजुकेशन के अंदर जो उसकी डेफिनेशन है उसके अंदर एक ऑनलाइन एजुकेशन का भी डेफिनेशन लिख दिया जाए, ताकि so that it addresses the importance of the connectivity and access to the knowledge and the information. Clear है? ये डाटा इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखें आप लोग। नेक्स्ट चलते हैं, हमारी अगली न्यूज आती है कि two new species of butterflies हमने डिटेक्ट की हैं और ये इंपॉर्टेंट रहेगा for the GS paper 3। Clear है स्टूडेंट्स? चलें, यहां लिखा नंबर 1, The lepidopetrists have discovered, इन्होंने डिस्कवर किया दो नई स्पीशीज को बटरफ्लाइज की। वो कौन है? The लेपिडोपेट्रिस्ट्स। दैट इज कौन कौन सी नई स्पीशीज हैं? Number one striped hair streaks and X sorry and elusive prince. कहां पे? चांगलांग डिस्ट्रिक्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश। याद रखें north eastern states of India, Bharat का जो है अरुणाचल प्रदेश, वहां पे दो नए बटरफ्लाइज की स्पीशीज को डिस्कवर किया गया है। Number one is your striped hair streak and second is your elusive prince. यहां पे लिखा एट प्रेजेंट भारत के अंदर 1327 प्रजातियां हैं, 1327 स्पीशीज किसकी हैं? बटरफ्लाइज की हैं, as compare to the 1318 species in the 2015। 2015 में भारत में 1318 थी, बट अगर 2020 की बात की जाए तो हमारे पास कितनी बढ़ गई बता सकते हैं? 9 स्पीशीज और बढ़ गई हैं। यहां पे लिखा a lepidopterist is a person who specialized in the studying butterflies and the moths. Again, prelims perspective plus mains perspective से इंपॉर्टेंट रहेगा। ये चीज कौन सी? द साइंटिस्ट कौन है ये? ये है लेपिडोपेट्रिस्ट। क्लियर है? यहां बोला गया आगे, it is found in Vijaynagar village of Changlang district of Arunachal Pradesh. Vijaynagar village of Changlang district जो अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, जो बॉर्डर करता है म्यांमार के साथ। Clear? It was a subject of interest for the lepidopetrists as its genus is diversified into several genera. That is कौन कौन से हैं वो? वो है एक subject division and thus difficult to trace. ये लिखते हैं it was the first record, ये सबसे पहला रिकॉर्ड है in Hainan province of China. It is also found in North America from the Rocky Mountains. Again important. यहां पे इसका हिस्ट्री दिखाया गया, बैकग्राउंड दिखाया गया है। क्लियर है ना? बढ़ते हैं आगे। लिखा एल्यूसिव प्रिंस के बारे में जो हमने एक स्पीशी देखी। एक मिनट, आपने ये चीज पढ़ी है ना यहां पे, जस्ट ए मिनट, ये वाला। तो माय डियर स्टूडेंट्स, एक मिनट मैं यहां पे क्लियर कर देता हूं आप लोगों के लिए, जस्ट अ सेकेंड। तो आपने जितना भी ये लास्ट वाली 3 लाइंस पढ़ी है ना, सो ये आपकी स्ट्राइप्ड हेयर स्ट्रीक्स के लिए है, ये आपकी बटरफ्लाई नंबर 1 स्पीशी के लिए, ठीक है। एल्यूसिव प्रिंस के लिए बताया गया कि ये मिली हमें म्याओ सब डिवीजन्स, कहां पे है ये? ये है नाम धप्पा नेशनल पार्क में। In India only a male specimen of the elusive prince was found, most important.
याद रखें बायोडाइवर्सिटी वाले पेपर में आपको बहुत इंपॉर्टेंट काम करेगा। क्लियर? लिखा initially it was considered as variant of black prince, but the study revealed, but study उसके ऊपर डिस्कस किया, सॉरी डिटेल स्टडी की, तो वो पता लगा कि it is different and not recorded in India before, उससे पहले नहीं मिली है। कहते it was first recorded in, तो जो आपकी एल्यूसिव प्रिंस है ये पूरे दुनिया में सबसे पहले कहां में मिली थी? In Tonkin in the North Vietnam. Clear है? नेक्स्ट चलते हैं। कहते it has been represented in India by the two species. अब आपकी जो एल्यूसिव प्रिंस है ये भारत के अंदर दो तरह की प्रजातियां इसी के अंदर मिली, एल्यूसिव प्रिंस के अंदर मिली। कौन कौन सी? नंबर वन ब्लैक प्रिंस, जिसको बोला गया रोहाना परियासाटिस, एंड द ब्राउन प्रिंस जिसको बोला गया रोहाना पर्वता। क्लियर है? अगेन मैं इंपॉर्टेंट मार्क करूंगा, ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। These discoveries from Arunachal Pradesh indicate the rich biodiversity of the state. Again आपको पता लग गया कि अरुणाचल प्रदेश की बायोडाइवर्सिटी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है और उसके अंदर कौन सा नेशनल पार्क जहां पे ये मिली, नामधप्पा नेशनल पार्क। क्लियर है? चलें आगे बढ़ते हैं। लिखा the government thus needs to focus on helping volunteers or the citizen scientists by providing the support needed. This will help in boosting ecotourism apart from the regular scientific research. Clear है? ये एक एडवांटेजियस लाइन थी आप लोगों के लिए कि अपार्ट फ्रॉम द टूरिज्म हम लोग इसको और भी कैसे बूस्ट अप कर सकते हैं। क्लियर है ना? बढ़ते हैं आगे। अब बटरफ्लाइज कौन कौन सी हैं? तो ये रही आपकी जो टू स्पीशीज मिली हमें। कहते हैं बटरफ्लाइज की डेफिनेशन क्या है? ये एक इंसेक्ट है from the order Lepidoptera of phylum and यहां पे क्या लिखा, Arthropoda which also includes moth. ये मॉथ के लिए बताया गया। और अगर मैं बात करूं बटरफ्लाइज की तो वो एक ऑर्डर इंसेक्ट है, कौन से ऑर्डर से? लेपिडोपेट्रास ऑफ फाइलम्स के। क्लियर है? एडल्ट बटरफ्लाइज हैव लार्ज, वो बहुत बड़ी देखने को मिलती हैं, ऑफन ब्राइट कलर्ड, कलर्ड भी काफी ब्राइट रहते हैं, विंग्स बड़े होंगे उसके, and conspicuous fluttering flights. Clear है? यहां पे लिखा abundance of butterflies in any areas represent the rich biodiversity. Important. हमें रिच बायोडाइवर्सिटी कैसे पता लगा? अरे बटरफ्लाई से, उसके अबंडेंस से। The butterflies act as indicators species. Clear है? कहते हैं an indicator species Provide information on the overall condition. अब कंसेप्ट है कि जो आपकी एक प्रजाति है वो एक इंडिकेटर है किसका, वो एक इंफॉर्मेशन देती है, information on the overall condition of ecosystem, उस इलाके का, and of the other species in that ecosystem. They reflect the quality and the changes in the environment. बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीजें आप लोगों के लिए कि how we come across the conditions of an ecosystem. तो एक आप लिख सकते हो यहाँ पे line, as well as aspects of the community compositions. ये मैं Mains के लिए आप इंपॉर्टेंट लिख लो ये चीजें। आप लोग ना सेशन देख रहे हो, बहुत सही है, बस देखते रहें। और आपको ये सेशन की जो PDF डाटा है ना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका एक लिंक गिवन है, आप लोग वहां पे क्लिक करके एज इट इज आपको PDF वहां से प्रोवाइड हो जाएगा सेम सेशन का। क्लियर है स्टूडेंट्स? बढ़े आगे। नेक्स्ट न्यूज रहती है हमारे पास तिलारी कंजर्वेशन रिजर्व, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी जीएस पेपर 3 के लिए। क्लियर है? यहां पे लिखा महाराष्ट्र सरकार ने क्या कर दिया कि महाराष्ट्र सरकार हैज डिक्लेयर्ड 29.53 स्क्वायर किलोमीटर्स एरिया किसका, Doda Marg forest range in Sindhudurg district as Tilari conservation reserve. Clear है स्टूडेंट्स? सॉरी, कोई डाउट तो नहीं है। अब तिलारी क्या चीज है? Is the seventh wild life corridor in the state to be declared as conservation reserve. Important रहेगा ये डाटा आप लोग के लिए, ये Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका Prelims पर्सपेक्टिव से पहले दो points my dear students important रहने वाले हैं। क्लियर? आगे बढ़ सकते हैं क्या हम लोग? ओके, और भी आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा था एरिया कवरिंग 9 विलेजेस, और जहां पे हमने बोला ना कि तिलारी कंजर्वेशन रिजर्व के अकॉर्डिंग हमने इसको डिक्लेयर कर दिया है कि वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर, और वो एरिया कवर कर रहा है 9 विलेजेस को जंगल के अंदर, known as serve as corridor and even as habitat for the population of tigers, elephants moving between the three states of Goa, Karnataka and Maharashtra. Clear? मतलब ये होगा कि ये तो पूरा वेस्टर्न घाट के अंदर आ रहा है आपका। यहां पे लिखा ये कनेक्ट किसको कर रहा है? It connects Mhadei sanctuary in Goa and Bhimgarh in Karnataka. Again important है, कनेक्टिविटी लेकर आ रहा है आपका। It has semi evergreen forest, ये आपको उसके स्पीशीज मिल रहे हैं, जंगलों के टाइप्स मिल रहे हैं। Tropical moist deciduous forest and the number of unique trees, butterflies and the flowers. कहते हैं Maharashtra has 62 conservation reserves of which 13 are in the Western Ghats. Important है स्टेट Prelims के लिए आपका ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो लोग। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। अब ये रहा आपका वेस्टर्न घाट्स का। So these are your reserves. कोई डाउट तो नहीं है?
चलें आगे, आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा तिलारी के लिए, कहते हैं the conservation reserves and the community reserves are terms denoting. अब ये क्या डिनोट कर रहा है, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि protected area of the country which typically act as buffer zone or to connectors and the migrations corridor. अरे कंसेप्ट देखिए, बफर जोन बोल दिया, कनेक्टर बोल दिया, अरे किसके बीच में कनेक्टर है? अरे हमने यहां पे पढ़ तो लिया था ना, कौन सा सेंचुरी जो गोवा के अंदर है, Mhadei sanctuary and Bhimgarh in Karnataka, तो वो चीज आ गई ना। Between established national parks, wildlife sanctuaries, reserved and the protected forest. ये आप चीज ध्यान में दें। यहां पे ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट से पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है अपने पास। यहां पे लिखा कि such areas are designated as, अब इस तरीके के एरियाज को हम लोग क्या बोलते हैं, conservation area. If they are uninhabited and completely owned by the government of India, और पूरी तरह से भारत सरकार इसके, भारत सरकार के ये अंडर, उसका कंट्रोल है भारत सरकार का, बट यूज फॉर द, अब इसको यूज कौन करेगा, subsistence by the communities and the community area if part of the land are privately owned. अगर उसमें से कुछ हिस्सा प्राइवेट सेक्टर का भी है तो बात की गई है यहाँ पे। कहते these protected areas categorize were first introduced in the Wildlife Protection Amendment Act 2002, the amendment of the Wildlife Protection Act of 1972. Most important part of this slide, याद रखें इस तरीके को थोड़ा फोकस किया करें आप लोग। आगे कहते these categories were added. अब इस तरीके की जो कैटेगरीज हैं हमने ऐड कर दी, क्यों? अरे reduce protection in and around existing और proposed protected areas due to the private ownership of the land and the land use. Clear? आगे आया जुलाई 2019 में there are 88 conservation reserves and 127 community reserves in India. ये 2019 जुलाई के अकॉर्डिंग डाटा आया हमारे पास। क्लियर है? आगे बढ़े और अगली नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है under reporting of the diseases due to the pandemic, और ये इंपॉर्टेंट है GS paper 1 and GS paper 2 के लिए। बड़े हम लोग देखते हैं क्या चीज है यहां पे, शुरू करें। ओके, तो स्टूडेंट्स देखते हैं यहां पे कि अकॉर्डिंग टू द इंफॉर्मेशन, अब जो हमें इंफॉर्मेशन मिली ऑन वीकली आउटब्रेक जो वेबसाइट्स में मिली, किन की वेबसाइट पे, integrated disease surveillance programme, short form IDSP, there have been unusually fewer instances of diseases other than the COVID-19 due to the ongoing novel coronavirus pandemic. अब हमारा सबसे पहला टास्क रहेगा कि what do you mean by IDSP, जिसको बोलेगा इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वेलेंस प्रोग्राम। तो इसके ऊपर आप लोग थोड़ा सा data my dear students please note down करें। IDSP तो यहां पे लिखते हैं आंसर हमारा सबसे पहला है क्या, कहते integrated disease surveillance programme was launched by Ministry of Health and Family Welfare. कौन से मंत्रालय के अंदर आ गया? अरे Ministry of Health and Family Welfare के अंदर आ रहा है ना। इन असिस्टेंस किसके साथ मिलकर? With the World Bank in 2004, 2004 से। सेकंड पॉइंट की बात करें, इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो सेकंड पॉइंट है, एम लिख लो, ऑब्जेक्टिव लिख लो कि इसको बनाने की जरूरत क्यों पड़ी है हमें स्टूडेंट्स। तो क्या है, टू स्ट्रेंथन या मेंटेन करना है डिसेंट्रलाइज्ड लेबोरेटरीज को based and information technology IT enabled disease surveillance system for epidemic proof disease to monitor disease trends. तो ये रही आपकी डेफिनेशन कि इंटीग्रेटेड डिजीज सर्वेलेंस प्रोग्राम क्या चीज है और कौन से मंत्रालय के अंदर आ गया आपका। यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़े हम लोग, तो ये पॉइंट क्लियर हो गया अपना। चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कि the IDSP issue weekly report. अब ये हर हफ्ते की रिपोर्ट आती है डिजीज आउटब्रेक को लेकर, कोविड नाइनटीन को लेकर। क्यों? ताकि जो country based on the surveillance network है that span at least 600 district, जो 600 डिस्ट्रिक्ट के ऊपर निगरानी रखी जा रही है। लिखा कि the weekly report available on the IDSP website from week 12, मतलब March 16 से 22 of 2020 record a mere 6 disease alerts across the country. छह ऐसी बीमारियां जिसके ऊपर पूरे भारत में अलर्ट जारी किया गया। कहते the 6 alerts include a case of Crimean Congo hemorrhagic fever, 3 cases of chicken pox and each case of dengue and the food poisoning. तो आप कंसेप्ट देखें, मॉनिटर करना है। कहते हैं in the week of 11 of 2020 there are 28 alerts, 12 of which were for the COVID-19. Clear है? नेक्स्ट आया, however after 3rd May 2020, अब 3rd May 2020 के बाद there is again an increase in the report of the other diseases. अब इसके बाद कई और बीमारियों ने भी अलर्ट जारी कर दिया, but the latest data suggested, but जो लेटेस्ट डाटा आया उसने क्या दिखाया और क्या सजेशन दिए कि it has not completely normalized as compared to the previous years. Clear है? आगे देखते हैं, यहां पे लिखा in the same week in 2019 there were 17 alerts. और अगर बात करें 2019 में 17 अलर्ट दिए गए बीमारियों को लेकर, डिजीज को लेकर पूरे भारत के डिस्ट्रिक्ट्स में। और अगर मैं बात करूं 2018 में 28 अलर्ट्स आए और 2017 में 45 अलर्ट्स आए। तो आप लोग देख सकते हो हम लोग किस तरीके से कोविड 19 को छोड़कर बाकी डिजीजेस को रोकने में कितना कारगर रह रहे हैं हम लोग, हम लोग कितना सर्वेलेंस पे रहते हैं। तो वो कंसेप्ट आप लोग देखें, 2019 में 17 थे, इससे पहले 18 में 28 थे, 2017 में 45 थे, तो धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। कहते हैं however there are no record in 2020 after the week 12, that is after March 22. Clear? और आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया the IDSP faces a manpower crunch in the middle of pandemic. बिल्कुल ठीक है, क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। नेक्स्ट आया कि the neglect of other disease. अब, अब हम लोग एक डिजीज को नेग्लेक्ट करके दूसरे डिजीज पे फोकस करें क्या, has been observed by the reduction in the notification. अब कंसेप्ट है, एक बीमारी ए है, एक बीमारी बी है, this is disease 1 and disease 2। अब, अब अगर हमें पता लग गया कि report of disease due to जो पैंडेमिक है ए अब डिक्लाइन कर रहा है, तो क्या करते हैं हम ए से शिफ्ट करके बी डिजीज के ऊपर वर्क करना शुरू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ए के जो डिजीज के जो इन्फेक्टेड पर्सन हैं उनको रिडक्शन आ रहा है, उनके ऊपर कमी आ रही है। लिखा है ना कि reduction in the notification of the fresh tuberculosis infection and general decline in the claim under the Ayushman Bharat Health Insurance Scheme. तो ये कंसेप्ट है, ये इंपॉर्टेंट है। हालांकि भारत ने बोल रखा है कि India will free from the tuberculosis by the 2025। तो हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि under reporting of the disease due to the pandemic के में भी हमें ट्यूबरक्लोसिस इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने में सहायता मिल रही है। क्लियर है ना? और वो सहायता कौन कर रहा है? अरे वो सहायता आईडीएसपी कर रहा है। And what do you mean by IDSP? It is integrated disease surveillance programme जो आता है ministry of health and the family welfare मंत्रालय के अंदर। तो क्लियर है यहां तक? कोई डाउट है? तो माय डियर स्टूडेंट्स, किसी को आज के सेशन में भी कोई भी डाउट होगा तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा सभी से आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताएं, क्योंकि मैं नेक्स्ट स्लाइड्स में आपके वही डाउट को क्लियर करूंगा। क्लियर है? और मैं आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज इसको रेट कीजिए और रिव्यू कीजिए। बस आप मेरे साथ बने रहें, मैं आपको current affairs में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। क्लियर? Thank you friends.